Hello friends, English Mania language classes में आप सबका फिर एक बार वेलकम। आज के इस टॉपिक में हम NOUN टॉपिक को कंप्लीट करने जा रहे हैं। कुछ चीज़ें रह गई थी पिछले एक लेक्चर में जो हम आज कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। जी हाँ, आज हम जानेंगे NOUN case क्या होता है, noun number क्या होता है और NOUN का जो GENDER है ये कंप्लीट करने जा रहे हैं। तो जैसे कि नाउन्स के काइंड्स हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो आज के इस जो टॉपिक का जो मेन विषय है वो है, इस लेक्चर का जो मेन टॉपिक है, मुद्दा है, वो है NOUN cases. तो NOUN cases क्या होता है? बेसिकली जो case means it tells simply about the position of a noun in a sentence. हम नाउन्स को सेंटेंस में यूज़ करते हैं, लेकिन हर वक्त NOUN एक ही काम नहीं करता है। As it changes its position from sentence to sentence, likewise its role also varies from sentence to sentence. Noun की पोजीशन बदलती जाती है, कभी एज सब्जेक्ट काम करता है तो कभी वर्ब के बाद इसकी पोजीशन होती है, तो it acts as an object. तो आज हम ये सीखने की कोशिश करेंगे कि NOUN जब सब्जेक्ट का रोल परफॉर्म करता है तो इसकी पोजीशन क्या होती है और जब NOUN एज ऑब्जेक्ट का काम करता है तो इसकी पोजीशन क्या होती है। That is what the noun case is about. Noun case tells us about the position of a noun in a sentence. For example, यहाँ देखेंगे जो बोल्ड वर्ड्स में हमने यहाँ पे नाउन्स को हाईलाइट किया है, एक तो इनकी पोजीशन पर हम गौर करेंगे जिससे हमें इनका जो रोल है सेंटेंस में वो पता चलेगा। तो पहले सेंटेंस में जैसे हमने दो नाउन्स यूज़ किए, एक तो बॉयज़ और एक games. For example boys play games, इसमें जो वर्ब है दैट इज़ प्ले। अब पोजीशन अगर देखेंगे, जो एक NOUN बॉयज़ हमने यूज़ किया ये वर्ब से पहले आता है, दूसरा NOUN यानी कि games it is preceded by the verb. एक तो वर्ब के आगे आता है, दूसरा वर्ब के बाद में आता है। तो इन दो नाउन्स की जो पोजीशन है डिफरेंट है, वर्ब से आगे जो आता है, दूसरा वर्ब के बाद में जो आता है। इसी तरह से नेक्स्ट एग्जांपल में दो नाउन्स हमने फिर से यूज़ किया, the teacher saw Raju in the market. यहाँ पर जो वर्ब है दैट इज़ सॉ। अब एक जो NOUN यानी राजू प्रॉपर NOUN वो वर्ब के बाद में आ गया, इसकी पोजीशन वर्ब के बाद में है। और जो द टीचर है एक कॉमन NOUN वो वर्ब से पहले आता है।
इसी तरह से नेक्स्ट एग्जांपल में my mother didn't allow me, यहाँ पर वर्ब जो है डिडंट अलाउ मी। अब इसमें एक प्रोनाउन मी यूज़ हुआ है वर्ब के बाद में और एक जो NOUN है माय मदर पहले आता है सेंटेंस में वर्ब से पहले। नेक्स्ट एग्जांपल में बर्ड्स आर चर्पिंग, यहाँ पर जो ये वर्ब है तो एक NOUN यूज़ हुआ है स्टार्ट में वर्ब से पहले। नेक्स्ट एग्जांपल में he killed a bird, a bird एक NOUN फ्रेज है, एक NOUN है जिसकी पोजीशन है after the verb, while as the word pronoun he it comes before the verb. Next example में सीमा, इसमें वर्ब वेंट है, comes before the verb and जो ये है हिज ऑफिस, यहाँ पर ये after the word, after the verb. That is Ravi's car, यहाँ पर हमने रवि के साथ एक एप्स्ट्रॉफी एस यूज़ किया है, तो देखेंगे ये एप्स्ट्रॉफी एस हमें कब यूज़ करना पड़ता है। That is what we are going to learn the case of the noun. तो सिंपली आपको क्या याद रखना है, जो NOUN वर्ब से पहले आता है that acts as the subject of the verb. Subject is a noun or pronoun, naming part of the sentence, a noun or pronoun talked about in the sentence. इस सेंटेंस में हम बॉयज़ के बारे में बताते हैं, तो बॉयज़ यहाँ पे सब्जेक्ट का काम करता है। बॉयज़ प्ले गेम्स यानी खेलने वाले जो है दैट इज़ बॉयज़। डूअर करने वाला, काम करने वाला जो है वो है बॉयज़, तो यहाँ पर बॉयज़ एज सब्जेक्ट यूज़ हुआ है। प्ले गेम्स क्या खेलते हैं, जिस चीज़ को वो खेलते हैं, जिस पर काम करते हैं, वो बन गया ऑब्जेक्ट। दैट मीन्स गेम्स यहाँ पर यूज़ हुआ as object. The teacher saw Raju in the market, देखने वाला जो है जिसके बारे में हम बताते हैं द टीचर, या यहाँ पे सब्जेक्ट है और जो वर्ब के बाद आता है Raju, that is the object. इसी तरह से my mother subject, after the verb जो आ गया मी, दैट इज़ ऑब्जेक्ट। बर्ड्स यहाँ पर सब्जेक्ट फिर से वर्ब के पहले आ गया। इसी तरह से ही सब्जेक्ट, अ बर्ड जिसको मारा दैट इज़ द ऑब्जेक्ट। मफूल जिस पर काम किया जाता है, one who receives the effect of the action और one who is affected by the action is called as object. और सब्जेक्ट का मतलब वन हु डज, जो करने वाला होता है या जिसके बारे में हम बताते हैं, जिसकी स्टेट के बारे में हम बताते हैं। Seema went to his office, यहाँ पर हम सीमा की बात करें जो वर्ब से पहले आ गया, मीन्स सीमा भी सब्जेक्ट है। फिर जब हमने रवि के साथ एपोस्ट्रोफी एस यूज़ किया है, क्योंकि यहाँ पर ये पोजीशन दिखाता है, ये ओनरशिप दिखाता है, कार का जो ओनर है कौन है।
Car belongs to whom, तो इससे हमें पता चलता है ये रवि रवि के साथ हमने एपोस्ट्रोफी एस जो यूज़ किया है, it denotes the ownership of the car, that the car belongs to Ravi. तो इस तरह से हमने थ्री केसेस देखे हैं, तीन तरह से हमारा NOUN जो है एक सेंटेंस में काम करता है। कभी as subject, when a noun acts as subject it is said to be in nominative case. तो NOMINATIVE case क्या हुआ? जब एक NOUN एक सब्जेक्ट की तरह सेंटेंस में यूज़ होता है उसको हम बोलते हैं nominative case. When a noun acts as subject of a verb. For example, Raj is an intelligent boy. यहाँ पर वर्ब इज़ है तो राज जो है इसकी हम स्टेट ऑफ बीइंग यहाँ पर बयान करते हैं। तो Raj is used as subject means Raj is in the nominative case. Next example में the painter paint is the portraits. यहाँ पर पेंट करना जो है वर्ब एक एक्टिविटी है, एक काम है, और जो इस काम को करने वाला है वो है द पेंटर। तो पेंटर बन गया सब्जेक्ट, करने वाला। तो we can say the painter is in nominative case. तो NOMINATIVE case सिंपली क्या याद रखना है, जब एक NOUN या प्रोनाउन सब्जेक्ट के तौर पर यूज़ हुआ होगा, when a noun or pronoun acts as a subject of the verb it is said to be in nominative case और you can also say it as subjective case. तो ये था nominative case, when a noun or pronoun acts as subject of a verb. अब देखना है ऑब्जेक्टिव केस, इसका दूसरा नाम है, ऑल्टरनेट नेम है accusative case. Accusative case simply means when nouns or pronouns act as direct objects of the verbs. पिछले वीडियो में हमने जब हमने वर्ब पढ़ा था तब हमने वर्ब की काइंडनेस में पढ़ा था, ये जब इन्फिनिटिव पार्टिसिपल वगैरह पढ़ा था, जेरंड पढ़ा था, वहाँ जाके हमने ये थोड़ा सा ये ऑब्जेक्ट के बारे में पढ़ा था। ट्रांजिटिव वर्ब्स एक्चुअली जब हमने पढ़ा था ट्रांजिटिव इनट्रांजिटिव, जिन वो वर्ब्स जिनके साथ एक डायरेक्ट ऑब्जेक्ट होगा उनको हम ट्रांजिटिव वर्ब्स कहते हैं। तो यहाँ पर याद रखना आपको, जब एक NOUN या प्रोनाउन एक्ट करता है एक सेंटेंस में एज एन ऑब्जेक्ट, और एज एन ऑब्जेक्ट की हम ऑब्जेक्ट की हम पोजीशन कैसे मतलब पता करते हैं, वर्ब के बाद में आता है जो NOUN या pronoun, that is said to be in objective case और accusative case. यानी अगर हमें पहचानना होगा कि एक NOUN NOMINATIVE case में है या फिर ऑब्जेक्टिव केस में है, तो कैसे पहचानेंगे? पोजीशन here matters. ये वर्ब है, वर्ब से पहले जो NOUN आएगा that is subject. Verb के बाद जो NOUN या प्रोनाउन आएगा that is object. तो इस तरह से आप इजीली पहचान सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को। पहले तो आपको वर्ब ट्रेस आउट करना है। अब वर्ब के पहले जो आएगा NOUN या pronoun that becomes the subject, you can call that noun in nominative case. और जो वर्ब के बाद में NOUN या प्रोनाउन आएगा वो कहलाता है object and that is said to be in objective case और accusative case. अब देखते हैं ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या चीज़ होती है। तो direct object is a person और thing upon whom which the action of the verb is carried out. यानी डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वो है जिस पर हमारे सब्जेक्ट ने काम किया है, that receives the effect of the action. अब कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे हम डायरेक्ट ऑब्जेक्ट की, किस तरह से हम किसी NOUN या प्रोनाउन को कह सकते हैं कि ये accusative case या ऑब्जेक्टिव केस में है। सपोज सेंटेंस फर्स्ट में हम देखते हैं I met your sister. I met your sister, इसमें जो वर्ड मेट है that is verb. मैंने पहले ही कहा कि पहचानना होगा तो पहले हम वर्ब को ढूंढेंगे। वर्ब से पहले जो NOUN या प्रोनाउन आएगा वो कहलाता है nominative because it acts as a subject. Noun के बाद, सॉरी वर्ब के बाद जो NOUN या प्रोनाउन आएगा वो कहलाता है ऑब्जेक्ट, और इसके साथ साथ हम इसको कहेंगे it is in accusative case और इन ऑब्जेक्टिव केस। तो वर्ब के बाद इसकी पोजीशन है, you can easily call this your sister, it is uh, used in as object in the sentence, so you can call it to be in objective case or accusative case. The vendor sell mangoes, the vendor sell mangoes, तो मैंगोज को बेचा जाता है, this is the object. ये NOUN जो यहाँ पर है यूज हुआ as object, so mangoes is in accusative case और ऑब्जेक्टिव केस। तो अगर पोजीशन देखोगे आप, यहाँ पर ये जो वर्ड सेल है वर्ब है, तो मैंगोज की पोजीशन इसके बाद में है, it comes after the verb, so it is object. इसी तरह से नेक्स्ट एग्जांपल, द बुक, ये वाला वर्ड जो है इज, ये जो वर्ब है यहाँ पे ऑन द टेबल। अब ये जो ऑन द टेबल है ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं है, क्योंकि द टेबल के आगे आ गया एक वर्ड ऑन जो कि एक प्रीपोजिशन है, लेकिन फिर भी हम इस टेबल को ऑब्जेक्टिव ही केस में ही ग्रुप करते हैं क्योंकि इसकी पोजीशन भी वर्ब के बाद ही है। लेकिन ये टेबल जो है यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, लेकिन object of the preposition on, यानी ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं है, डायरेक्टली ये वर्ब के बाद नहीं आता है। द बुक इज़, फिर आ गया पहले प्रीपोजिशन ऑन, इसके बाद आ गया हमारा ऑब्जेक्ट। तो द टेबल जो है इसकी पोजीशन है आफ्टर द वर्ब, इज़ के बाद आ गया ये, बन गया ये ऑब्जेक्ट, लेकिन इससे पहले आ गया preposition, so we call it object of the preposition. तो यहाँ पर टेबल जो है it is the object of the preposition on, लेकिन ये भी ऑब्जेक्टिव केस में ही है और accusative case भी कह सकते हैं। Next example is this is one of my policies. जो ये पॉलिसीज़ है यहाँ से ऑफ my policies, policies जो है पॉलिसी का प्लूरल है तो ये एक ऑब्जेक्ट है, पोजीशन इसकी वर्ब के बाद आ गई तो इट इज़ ऑब्जेक्ट। लेकिन इससे पहले भी एक प्रीपोजिशन आता है of, so we can say it is the object of preposition of. ठीक है, तो इसी तरह से अब हम थर्ड केस जो है वो डिस्कस करेंगे। पहला था नॉमिनेटिव, NOUN कभी एज सब्जेक्ट काम कर सकता है सेंटेंस में। So when a noun acts as subject of a verb it is said to be in nominative case. लेकिन जब NOUN या प्रोनाउन एज ऑब्जेक्ट यूज होगा सेंटेंस में, we call it as objective case और to be in accusative case. अगर प्रीपोजिशन भी साथ होगा तो भी वो जो NOUN या प्रोनाउन होगा ऑब्जेक्ट ही कहलाता है, लेकिन ऑब्जेक्ट ऑफ प्रीपोजिशन जो उसके आगे प्रीपोजिशन आता है। अब देखते हैं possessive case. Possessive case जो है इसका ऑल्टरनेट नेम है genitive case. Possessive means to show possession. When a noun shows possession or when sometimes we use pronouns, वो हम देखेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पर है दिस इज़ राजू's पेंसिल, हमें दिखाना ये पेंसिल किसका है। So we can also say the pencil belongs to Raju. That means जो ये एपोस्ट्रोफी एस राजू के साथ हमने ऐड किया, it shows belongingness, it shows, uh, it shows you know possession, that Raju possesses a pencil. Raju's pencil means Raju possesses a pencil, or you can say the pencil belongs to Raju. So the, uh, apostrophe s जो यहाँ पर हमने यूज़ किया है, it is used to show possession. तो राजू एक प्रॉपर NOUN है, लेकिन when we used apostrophe s with it, it becomes possessive, possessive noun. तो कभी हम प्रोनाउन भी यूज़ कर सकते हैं, that is your pen. The word your एक प्रोनाउन है, लेकिन यहाँ पर ये पोजेशन दिखाता है, so we call it as possessive, possessive pronoun कह सकते हैं इसको। या it is our idea, idea ये हमारा, यहाँ पर ये जो है वर्ड आवर जो है it is used to show possession, belongingness. तो ये आवर जो है it is said to be in possessive case. इसी तरह से जॉन सिस्टर, जॉन की बहन हैज़ बीन हॉस्पिटलाइज्ड, बीमार है, हॉस्पिटल में उसको भर्ती किया गया। तो जॉन के साथ भी हमने एपोस्ट्रोफी एस जोड़ा है to simply make it possessive. और नाउन्स के साथ हम एपोस्ट्रोफी एस का यूज़ करते हैं, वाइल एज प्रोनाउन की एक अलग कैटेगरी है। यूजुअली तो जो प्रोनाउंस है वो साथ ही है, personal pronouns like I, we, you हो गए तीन, फिर ही, शी, इट और they, these are the सेवन प्रोनाउंस। फिर इनकी वेरिएशंस है, इनकी जो डिराइवेटिव्स है इनसे निकलते हैं, लाइक आई से निकलता है मी, माई वगैरह वगैरह। तो अगर हमें दिखाना होगा पोजेशन, तो अगर बोलना होगा कि this car belongs to me, हम ये कह सकते हैं दिस इज़ माई कार। तो हमने वर्ड जो माई यूज़ किया है that is the possessive pronoun. इसी तरह वी का possessive बनेगा अवर, यू का बनेगा यो, ही का बनेगा हिज, शी का बनेगा हर, इट का बनेगा इट्स, दे का बनेगा देयर। तो इस तरह से ये possessive बनते हैं प्रोनाउंस। तो अगर NOUN का possessive हमें बनाना होगा तो हम एपोस्ट्रोफी एस यूज़ करते हैं। तो इस तरह से हमने NOUN case जो है कंप्लीट किया है। इसमें सबसे पहले आपको याद रखना है NOMINATIVE case है, when a noun or pronoun acts as a subject of a verb. फिर था ऑब्जेक्टिव केस और accusative case, when a noun or pronoun acts as object of the verb or object of preposition. Then possessive case. Possessive case simply when a noun shows possession, belongingness. तो NOUN के साथ हम apostrophe s तब यूज़ करते हैं। अब कभी-कभी हम अटेंशन सीक करने के लिए नाम से बुलाते हैं, रेफर करते हैं to get the attention of a person. For example, Mister Raj, students are waiting for you in the main hall. यहाँ पर हमने ये जो नाम यूज़ किया है, it is to get the attention. तो ये जो यहाँ पर ये NOUN यूज़ हुआ, इसको हम कह सकते हैं ये vocative case में है, वोकेटिव। तो यूजुअली तो थ्री मेन केसेस है, नॉमिनेटिव, ऑब्जेक्टिव एंड possessive. लेकिन कभी कभार हम अटेंशन गेन करने के लिए किसी का नाम लेते हैं, उसको हम we use a noun और pronoun just for the sake of gaining attention. तो तब जाके हम उस NOUN या प्रोनाउन को vocative case में ये कह सकते हैं कि ये काम करा है अभी vocative case. इसी तरह यू देयर स्टैंड अप, तो यू जो हमने प्रोनाउन यहाँ पे यूज़ किया it is said to be in vocative case. इसी तरह से brother a letter for you, तो ये अटेंशन के लिए हमने यूज़ वर्ड किया है ब्रदर। इसी तरह से chairman all the letters are posted two days, तो ये यहाँ पर जो सारे नाउन्स या प्रोनाउंस हैं इनको हमने यूज़ किया है to gain the attention, to get the attention. So we say that these nouns or pronouns are in vocative case. तो ये था vocative case. अब हमें NOUN का जो नंबर है, NOUN का नंबर जो है वो डिस्कस करना है। बहुत ही सिंपल टॉपिक है लेकिन इसको पढ़ना ज़रूरी है। तो NOUN जो है इसका नंबर जो है There are two numbers basically noun के जो दो नंबर हैं, एक तो सिंगुलर दूसरा है plural. Singular simply means single. When we speak about one person and one thing we use the noun in singular form. जब हम एक की बात करते हैं तो सिंगल सिंपली मीन्स वन। तो नंबर सॉरी NOUN का जो नंबर है that is two. Noun has two numbers, singular and plural. Singular simply means one. When we speak about one person, one thing, that means the noun is to be used in singular form. For example, we say man यानी एक आदमी, book एक किताब, cat एक बिल्ली, tree, joy, uh, school, chair. तो जब हम इनके साथ आर्टिकल्स में आपने देखा है कभी यूज़ करते हैं कभी एन, दैट मीन्स एक। तो इसी तरह से knife, bag, table, child, baby, tooth, river, brook, many examples are there around. जब हम अपनी सराउंडिंग्स में देख सकते हैं we can find so many examples. तो जब हम एक की बात करते हैं that means we are using और we have to use the noun in it is singular form. अब प्लूरल क्या है? When we speak more than one, multiples, एक से ज़्यादा जब हम पर्सनस की बात करते हैं, थिंग्स की बात करते हैं, we have to use the noun in plural form. For example, एक से ज़्यादा आदमी कहलाते हैं men. Books means more than one book. Cats, cats, इसी तरह trees, joys, schools, chairs, knives, bags, tables, children, babies, teeth, etcetera. तो these all mean more than one. अब देखते हैं हम कि हम प्लूरल कैसे बनाते हैं, सिंगुलर का हम प्लूरल कैसे बनाते हैं। तो मुख्तलिफ इसके लिए रूल्स हैं। तो these are basically the basic things, basic rules, लेकिन कंप्लीट इसको ज़रूरी करना है। तो सबसे जो पहला जो रूल है कि हम जो ऐड करते हैं एक NOUN के एंड पे हम ऐड करते हैं एस, तो लास्ट पे ऐड करने को हम सफिक्स कहते हैं, ठीक है। तो सबसे जो बेसिक जो वे है to make plurals, to change the number from singular uh, to plural, we simply add s, we simply suffix s to the singular noun. For example, joy, इसको s add किया, it is joys, rat, rats, chair, chairs, radio, radios, book, books, pencil, pencils. तो क्लास, सॉरी, इसमें सिंगल हमें एक s इसमें ऐड करना है सिंगुलर NOUN को, तो वो बन जाता है प्लूरल। पियानो, पियानोज। अब देखते हैं दूसरा रूल, तो कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जिनको हमें खाली एस ऐड करना पड़ता है, तो कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनको हमें ऐड करना है ई एस, जैसे ग्लास, ग्लासेस, तो इस पर ई एस हमें ऐड किया। Bench, benches, bush, bushes, church. तो सिंपली आपको याद रखना है जब सी एच, एस एच या ओ पर हमारे जो ये नाउन्स हैं एंड होते हैं C H, S H, O, तो इनको हम लास्ट में ऐड करते हैं ई एस, इनका नंबर चेंज करने के लिए, प्लूरल बनाने के लिए। Hero, heroes, potato, potatoes, mango, mangoes, buffalo, buffaloes, watch, watches. तो इस तरह से ये प्लूरल में कन्वर्ट होते हैं। तो एक तरीका था simply S, letter S suffix करना, लास्ट में हमारे सिंगुलर NOUN को एस ऐड करना है, वो बन जाएगा प्लूरल। नेक्स्ट में हमने देखा कि ई एस ऐड करके प्लूरल बन सकता है। और जो नाउन्स एंड होते हैं वाई पर, जिनका लास्ट स्पेलिंग में लेटर वाई आता है, उनका प्लूरल बनाने के लिए हमें आई ई एस ऐड करना है। वाई को ख़त्म करके आई ई एस ऐड करना है तो उनका प्लूरल हमें हासिल हो सकता है। फॉर एग्जांपल बेबी, इसकी लास्ट स्पेलिंग वाई है तो ये कट हो जाएगा, फिर आई ई एस ऐड करके babies, lady ladies, story stories, city cities, army armies. तो कुछ NOUN ऐसे होते हैं जिनका हमें प्लूरल में उनका जो वॉवल है बीच का वो चेंज करना पड़ता है। जैसे मैन, इसका जो, इसको ना तो हम एस ऐड कर सकते हैं, ना ई एस, ना आई ई एस। इसका जो बीच में जो वॉवल लेटर है ए, वो चेंज होगा into E. Man men, woman women, foot feet, tooth teeth, goose geese. तो इस तरह से हमने इनका जो मिडल में एक इनके जो वॉवल्स थे, वॉवल लेटर्स, वो हमने चेंज किए हैं। तो इस तरह से इनका प्लूरल बन गया। अब एक और तरीका है प्लूरल बनाने का, हम सफिक्स करते हैं ई एन, लास्ट में ऐड करते हैं सिंगुलर NOUN को E N. For example ox, oxen, child, children. तो इस तरह से हमने लास्ट में इनको ऐड किया है ई एन। अब कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनका लास्ट लेटर या तो एफ है या एफ ई, यानी कुछ वर्ड्स ऐसे हैं, कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनकी लास्ट स्पेलिंग एफ है या फिर एफ ई, तो वो कट करके एफ या एफ ई कट करके हम उनको ऐड करते हैं V E S. For example thief यानी चोर, thieves, life lives, wife wives, calf calves, knife knives, wolf wolves, leaf leaves, shelf shelves. लेकिन कुछ ऐसे नाउन्स हैं जिन पर यह रूल एप्लीकेबल नहीं है, उनको खाली एस ऐड करना है। Chief, though its last spelling is F, लेकिन इसको हम वी ई एस ऐड नहीं करते हैं, खाली एस ऐड करते हैं। Chiefs, roof roofs, gulf gulfs.
इसी तरह से सेफ, सेफ्स, हूफ, हूफ्स। तो ये कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं जिनका हमें सिंपली एस ऐड करना है। तो अब एक और रूल है, जब हमारे पास कंपाउंड नाउन्स होंगे जो मोर देन वन वर्ड के बने होंगे, उनका प्लूरल बनाने के लिए हमें जो उनका मेन वर्ड है उसके साथ एस ऐड करना है। For example commander in chief, इसमें जो मेन वर्ड है, मेन NOUN है वो है चीफ, सॉरी इसमें मेन वर्ड जो है that is commander, main word इसमें कमांडर है तो कमांडर के साथ हम एस ऐड करेंगे, ये बन गया कमांडर्स, फिर हाइफन इन, फिर से हाइफन तो चीफ। इसी तरह से सन इन लॉ, इसका मेन वर्ड जो है सन, तो इसी का प्लूरल हम बनाएंगे sons, rest part will remain unchanged. इसी तरह से daughter in law, daughters in law, तो मेन वर्ड हमें इसका जो है एस ऐड करना है। स्टेप सन में सन मेन वर्ड है तो स्टेप सन्स हम लिखेंगे। मैड सर्वेंट, तो यहाँ पर सर्वेंट मैन है, इसका ऐड करेंगे एस। इसी तरह से पासर बाय में पासर जो वर्ड है मैन वर्ड है, तो इसका हम ये एस लगाकर इसका प्लूरल बना सकते हैं, पासर्स बाय। मैन सर्वेंट, तो यहाँ पर ये मैन जो है इसका करेंगे हम मैन सर्वेंट। कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनकी एंड स्पेलिंग में एस आता है लेकिन वो हमेशा ट्रीट किए जाते हैं as singular. For example news, अगर इसका एस हम काटेंगे तो ये जो वर्ड है वर्ड ही ख़त्म होगा। न्यू, न्यूज़ मीन्स खबर, तो ये जो है दिखने में ये प्लूरल दिखता है लेकिन it is always treated as singular. Mathematics एक सब्जेक्ट का नाम है, अगर इसका एस कट करेंगे मैथमेटिक तो ये वर्ड ही वैनिश होगा। इसी तरह से physics is also subject, politics, innings, तो इनका जो एस है ये, ये जो है एस लेकर भी ये सिंगुलर ही ट्रीट किए जाते हैं। इसी तरह से कुछ कलेक्टिव NOUN जो है उनको हमेशा ट्रीट किया जाता है एज प्लूरल फॉर्म, इनका सिंगुलर नहीं है, लाइक कैटल, पोल्ट्री, पीपल, तो they are always use as plural forms. कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनका सिंगुलर और प्लूरल सेम ही है, sheep, deer, swine, cod, cod एक फिश है। और इसी तरह से कुछ नाउन्स जो है उनको हमेशा से एज प्लूरल ही यूज़ किया जाता है, जैसे ट्राउज़र्स, क्योंकि वो पेयर होती है ना, pair of trousers, scissors, spectacles, drawers, thanks, drafts, maths, tidings, so इनको हमेशा से ट्रीट किया जाता है एज प्लूरल फॉर्म। कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनके दो फॉर्म्स हैं, two different forms in plural, यानी प्लूरल में उनके दो फॉर्म्स हैं लेकिन दोनों की जो है मीनिंग अलग अलग है। जैसे अगर हम ये एग्जांपल देखेंगे यहाँ पे ब्रदर, तो इसका जो प्लूरल आएगा दैट इज़ ब्रदर्स और ब्रदरन भी आएगा। Brothers means sons of same parents while is brother means members of a society. तो ये एक ऐसा सिंगुलर NOUN है जिसके दो प्लूरल्स हैं लेकिन प्लूरल्स जो है they are different with different meanings as well. Cloth, इसका आएगा क्लॉथ्स, क्लॉथ्स का मतलब है पीस ऑफ क्लॉथ और क्लोथ्स आइटम्स ऑफ क्लॉथ। इसी तरह से फिश, जब एक ही तरह की फ़िश होगी, मोर देन वन फिश लेकिन एक ही स्पीशीज़ की, तो उसका जो है प्लूरल फिश ही आएगा। लेकिन फिशेस भी हम समटाइम्स यूज़ करते हैं जब उनकी वैरायटी स्पीशीज़ डिफरेंट होती है। इसी तरह से इंडेक्स, इंडेक्स का जो प्लूरल दो आएंगे, इंडेक्सेस मींस टेबल्स और कंटेंट्स, और इंडिसीज जो अलजेब्रा मैथमेटिकल में मैथमेटिक्स में यूज़ किया जाता है, इंडेक्स, इंडेक्सेस एंड इंडिसीज। तो कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनका जो मीनिंग है वो सिंगुलर में डिफरेंट है, they have different meanings in singular and in plural. For example advice, इसका मतलब है काउंसल, मशवरा देना। एडवाइस मीन्स इंफॉर्मेशन, तो प्लूरल में इसकी मीनिंग डिफरेंट होगी। एयर जो है atmosphere, airs means artificial manners being arrogant. तो इसी तरह से good, good means morally correct, अच्छा, लेकिन इसका जो गुड्स प्लूरल दिखता है इसकी मीनिंग कुछ अलग है, सामान, मर्चेंडाइज। इसी तरह से फोर्स, ये सिंगुलर NOUN है, स्ट्रेंथ, इसका जब प्लूरल बनाते हैं फोर्सेस, इसकी मीनिंग भी चेंज होते होती है, मीन्स ट्रूप्स। इसी तरह से wood means portion of a tree, तो woods means grove of trees, जंगल। तो कुछ नाउन्स ऐसे हैं जिनकी दो meanings, one meaning in singular में इनकी एक मीनिंग है लेकिन दो से ज़्यादा यानी दो मीनिंग्स इनकी प्लूरल में हैं। जैसे custom means habit, customs means habits and taxes collected on imports, जो बाहर से सामान लाते हैं उस पर जो टैक्स लगता है कस्टम्स। इसी तरह से क्वार्टर मीन्स एक चौथाई, एक का चौथवा हिस्सा, तो क्वार्टर्स मीन्स लिविंग प्लेसेस, रहने की जगह। इफ़ेक्ट मीन्स रिजल्ट या इफ़ेक्ट्स इस प्रॉपर्टी। तो कुछ और नाउन्स हैं जिनका प्लूरल कुछ डिफरेंट है, जैसे index, indices, radius, radii, formula, formulae या फॉर्मूलाज भी, axis, axes, basis, bases, criterion, criteria, memorandum, memoranda, terminus, termini, hypothesis, hypothesis. तो इस तरह से ये कुछ नाउन्स हैं जिनकी इस तरह से हम प्लूरल बना सकते हैं। अब इसके बाद आता है NOUN का gender.
Gender means when we have to say whether a noun is a male or female. So it denotes basically the sex of noun, maleness and femaleness of noun. And there are basically four genders of nouns. There are four genders: masculine, feminine, common gender and neuter gender. तो हम इनको एक एक करके पढ़ेंगे। अब जो masculine gender है, ये वो NOUN है which is the male, male character. Masculine gender refers to the male character of a member of species. For example, man, lion, hero, boy, king, horse, actor. These are some examples. Then feminine gender simply means a noun is said to be in feminine gender if it refers to a female member of a species. जैसे woman, girl, lioness, heroine, mare, niece, empress, cow, actress. Common gender तो हो गया जो दोनों genders के लिए यूज़ किया जा सकता है, जैसे जो मेल के लिए भी यूज़ किया जा सकता है और फीमेल के लिए भी यूज़ किया जाए। Common mean shared by all, जो दोनों के लिए एप्लीकेबल है, सेम है। For example child, it can be a girl child और it can be a boy. Parent, it can be a mother और it can be father. तो baby, it can be a baby boy और it can be a baby girl. Student, female student और male student. तो these nouns act are have are treated as common genders. Friend, applicant, candidate, servant, member, teacher, leader, etcetera. ये सारे जो है कॉमन जेंडर्स, इनका मैस्कुलाइन फेमिनाइन नहीं होता है। अब जो लास्ट का GENDER है that is neuter gender. Neuter जो ऐसे जो इनएनिमेट थिंग्स हैं, बेजान चीज़ें, उनका कोई GENDER नहीं होता है, तो इनको हम लाइफलेस जो ऑब्जेक्ट्स हैं they are in neuter gender. For example chair, table, tree, star. तो ये जो है <clears throat> इनको हम ये न्यूटर GENDER मानते हैं। और कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिनको उनके पावर के लिए, स्ट्रेंथ के लिए या वायलेंस के लिए जाना जाता है, they are treated as masculine genders. For example the sun, summer, time, death etcetera. ये, ये ट्रीट होते हैं एज मैस्कुलाइन GENDER. और ऐसे objects that are known for their beauty, grace, gentleness वगैरह, they are treated as feminine genders, like the moon, the earth, spring, charity etcetera. इनको काउंट किया जाता है एज फेमिनाइन GENDER. <clears throat> इसमें कंट्री भी आता है, country is also treated as, as a feminine gender. जब हमें कंट्री के बार, बारे में बताना होगा तो हम प्रोनाउन शी यूज़ करते हैं। अब देखते हैं कैसे हम जो है मैस्कुलाइन का फेमिनाइन बनाते हैं, किस मैस्कुलाइन NOUN का फेमिनाइन क्या बनता है। तो बैचलर, इसका आएगा स्पिंस्टर या वर्जिन भी आएगा, वर्जिन, बैचलर, मेड भी आएगा इसका, ब्लॉक, हेफर, हेफर मीन्स यानी काउ, That is yet to give a calf. तो dog bitch, <clears throat> drone bee, horse mare, nephew niece, Jew Jewess, wizard witch, heir heiress, manager manageress, poet poetess, shepherd shepherdess, benefactor benefactress, hunter huntress, negro negress, emperor empress, traitor traitress, prince princess, lion lioness, bull cow, ox cow, mayor mayoress, tiger tigress, actor actress, host hostess, uncle aunt, monk nun, gentleman lady, duke duchess. तो इस तरह से हमारा जो NOUN टॉपिक है वो कंप्लीट हो गया है। इसमें तो हम जो प्रीवियस टॉपिक उसमें हमने काइंड्स ऑफ NOUN पढ़ा था, फिर हमने NOUN फ्रेज भी पढ़ा है। तो इस तरह से आज जो है NOUN के बारे में जो बचा कुचा कुछ चीज़ें जो थी रह गई थी वो उनको हमने सम अप किया यहाँ पे। एक तो NOUN case हमने जाना, फिर noun number और फिर लास्ट में NOUN का जो gender है वो देखा है। तो that was that was all from today's topic. Hope you have understood the topic, enjoyed the topic. और अब आखिर में आप अगर आ, आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आप अपकमिंग वीडियोस के लिए नोटिफाइड रह सकते हैं कि कब कौन सी वीडियो आएगी आपको पता चलेगा। तो thank you, thank you so very much.